Hello friends, welcome to R B classes. मैं भारती गौतम एक बार फिर आप लोगों का स्वागत करती हूँ एक नए वीडियो लेक्चर में। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Nationalism in India का एक बहुत ही important topic Gandhi Irwin pact. Previous video में हम लोगों ने dandi march के बारे में बहुत कुछ डिस्कस किया था। dandi march के बारे में माइन्यूट से माइन्यूट इंफॉर्मेशन मैंने आपको देने की कोशिश की थी। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में आपको पूरी प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहां जाकर आप वो वीडियो देख सकते हैं। प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको ये चीज़ बता दी थी कि गांधी जी ने दांडी पहुंचकर एक मुट्ठी नमक बनाया और ब्रिटिश गवर्नमेंट के सबसे बड़े लॉ को उन्होंने ब्रेक कर दिया। सॉल्ट लॉ को उन्होंने ब्रेक किया नमक बनाकर, और उसके बाद गांधी जी एक रेड करना चाहते थे धरासना में, सॉल्ट रेड, लेकिन उससे पहले ही गांधी जी को और कांग्रेस के बाकी लीडर्स को अरेस्ट कर लिया गया। और जब थोड़ी आगे उसको किसी और ने लीड किया, यानी कि कस्तूरबा गांधी जी और अब्बास तैयब जी ने जब इस पूरे प्रोटेस्ट को लीड किया तो उनको भी अरेस्ट कर लिया गया। फाइनली सरोजनी नायडू जो है इस प्रोटेस्ट को लेकर धरासना पहुंची, जो कि बिल्कुल पीसफुल प्रोटेस्ट था, लेकिन ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इन पीसफुल प्रोटेस्टर्स पर लाठीचार्ज के ऑर्डर दे दिए, जिसे वहां पर खड़ी सारी मीडिया ने कैप्चर किया और वर्ल्ड वाइड ब्रिटिश गवर्नमेंट सभी के सामने एक्सपोज हो गई। जब ब्रिटिश गवर्नमेंट एक्सपोज हो गई और उससे पहले ही जो हमारी आईएनसी थी, यानी कि इंडियन नेशनल कांग्रेस जो थी, वो पहली राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस का इनविटेशन ऑलरेडी ठुकरा चुकी थी, क्योंकि वो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में बिजी थी। एक ऐसी पार्टी जो इतनी पॉपुलर थी जिसके कहने पर भारत की पचास हजार से साठ हजार की जनता जेल में जाने के लिए तैयार हो गई, जिनके कहने पर इतना बड़ा मास मूवमेंट हो रहा था, अगर ऐसी ही popular party first round table conference में पार्टिसिपेट नहीं कर रही है, it means तो उस राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस का, उस डिस्कशन का कोई मतलब नहीं है। First round table conference नवंबर में होनी थी, नवंबर 1930 में, जिसमें नेहरू रिपोर्ट और साइमन कमीशन की जो रिपोर्ट थी उसको डिस्कस किया जाना था। काफी सारे इंडियन डेलीगेट्स ने इस मीटिंग में पार्टिसिपेट किया था, लेकिन फिर भी कांग्रेस इस मीटिंग में अवेलेबल नहीं थी, इसलिए ये डिस्कशन पूरी तरीके से अनसक्सेसफुल रहा। अब लॉर्ड इरविन पर ब्रिटिश गवर्नमेंट का प्रेशर था कि वो कुछ भी करे, लेकिन सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के लिए कांग्रेस को कन्विंस करे कि वो इसमें पार्टिसिपेट करे। लेकिन उससे पहले ही गांधी जी, जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल ये सभी अरेस्ट हो चुके थे और धरासना में जो इंसिडेंट हुआ उससे भी सभी लोग बहुत ज्यादा खफा थे। अब बारी थी लॉर्ड इरविन की भागने की, और सभी जगह ये न्यूज़ फैल चुकी थी कि ब्रिटिश गवर्नमेंट अपने घुटने टेक चुकी है।
तो गांधी जी की एक तरीके से ये जीत थी। अब लॉर्ड इरविन पहुंचते हैं गांधी जी के पास उनसे बातचीत करने के लिए। गांधी जी और इरविन के बीच पंद्रह दिनों के अंदर आठ मीटिंग्स होती हैं। आठ बार वो मिलते हैं, उनके बीच में बातचीत होती है और पहली बार ऐसा लगता है कि दो बराबर के लोग आमने सामने बैठे हुए हैं और उनके आपस में बातचीत हो रही है। दोनों अपनी डिमांड्स एक दूसरे के सामने रख रहे हैं और कुछ डिमांड्स एक दूसरे की ठुकरा भी रहे हैं। इन दोनों के बीच में फाइनली जो समझौता हुआ, जो पैक्ट हुआ, उसे Gandhi-Irwin pact कहा जाता है, जिसे 5 मार्च 1931 को साइन किया गया। क्या था इस पैक्ट में, ये जानना हमारे लिए बहुत जरूरी है। क्या-क्या डिमांड्स रखी गई थी किसकी तरफ से। सबसे पहले ब्रिटिश गवर्नमेंट ने जो सबसे इंपॉर्टेंट डिमांड रखी गांधी जी से, वो ये थी कि वो अपना सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट वापस लेंगे। ठीक है, दूसरी डिमांड क्या थी? दूसरी डिमांड ये थी कि वो सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में पार्टिसिपेट करेंगे। गांधी जी ने लॉर्ड इरविन की इन दोनों ही डिमांड्स को मान लिया। उन्होंने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को वापस लिया और सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में पार्टिसिपेट करने के लिए, जो कि दिसंबर 1931 में लंदन में होनी थी, उसमें पार्टिसिपेट करने के लिए भी वो मान गए। वहीं दूसरी तरफ जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज थी, जो इसके बदले में ब्रिटिश गवर्नमेंट ने मानी थी गांधी जी की डिमांड्स, वो ये थी कि जितने भी पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं जिनके ऊपर वॉयलेंस का कोई केस नहीं है, उन सभी पॉलिटिकल प्रिजनर्स को ब्रिटिश गवर्नमेंट रिलीज करेगी। इसके अलावा सॉल्ट पर जो मोनोपोली ब्रिटिश गवर्नमेंट ने लगाई हुई है, उस मोनोपोली को खत्म किया जाएगा और कोस्टल रीजन में रहने वाले सभी लोगों को अब नमक बनाने की परमिशन दी जाएगी। इसके अलावा जितने भी लोग जिन्होंने लैंड टैक्स पे नहीं किया है, जिसकी वजह से उनकी प्रॉपर्टीज को हड़प लिया गया है, जो प्रॉपर्टीज उनसे ले ली गई हैं, वो सारी प्रॉपर्टीज लोगों को वापस की जाएंगी। जिन लोगों ने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के दौरान अपनी जॉब्स को छोड़ा है, ब्रिटिश गवर्नमेंट उन सभी लोगों को जॉब्स पर वापस लेगी। इस तरीके की कुछ डिमांड्स थी Gandhi-Irwin pact में, जिसमें गांधी जी ने कुछ डिमांड्स को माना और कुछ डिमांड्स को ब्रिटिश गवर्नमेंट ने भी माना। गांधी जी ने इस पैक्ट के दौरान आ, उस टाइम पर भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव जी की जो फांसी होने वाली थी उसको रोकने की भी डिमांड रखी थी, लेकिन लॉर्ड इरविन ने उस डिमांड को पूरी तरीके से ठुकरा दिया था। वो चाहते थे कि इस फांसी को किसी भी तरीके से रोक दिया जाए, लेकिन वो फांसी उस टाइम पर नहीं रुकी और लॉर्ड इरविन ने उस मांग को पूरी तरीके से ठुकरा दिया। लेकिन बाकी जो डिमांड्स थी उस पर दोनों ने आपस में बातचीत की और डिमांड्स को माना गया और फाइनली 5 मार्च 1931 को दोनों के बीच में ये पैक्ट साइन हुआ, जिसे हम लोग Gandhi-Irwin pact कहते हैं। I hope ये आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो। इसके बाद फाइनली गांधी जी जो है सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में पार्टिसिपेट करने के लिए लंदन जाते हैं।
गांधी जी लंदन गए थे ये सोचकर कि वो पूरे भारत देश को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। वहां पर कोई ऐसा नहीं था जिसे गांधी जी सोच रहे हो कि उनके दिमाग में ऐसा कोई नहीं था कि हम लोग इंडिया में किसी क्लास को या फिर किसी वर्ग को छोड़ रहे हैं। गांधी जी सभी लोगों को साथ लेकर समझ रहे थे कि मैं सभी लोगों को वहां पर जाकर रिप्रेजेंट करूंगा, क्योंकि वो जो मीटिंग होनी थी वो कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स को लेकर होनी थी, जिसमें हमारी रिपोर्ट्स को डिस्कस किया जाना था। लेकिन जैसे ही वहां गांधी जी पहुंचते हैं तो उन्हें एक अलग ही नज़ारा देखने को मिलता है। वहां पर हर कोई जो है अपनी अलग-अलग वर्ग लेकर पहुंचा था। मोहम्मद अली जिन्ना कह रहे थे कि कांग्रेस में मुस्लिम की कोई जगह नहीं है, इसलिए मुस्लिम्स को जो रिप्रेजेंट है वो मैं कर रहा हूं। बी आर अंबेडकर का कहना था जो दलित वर्ग था उसके लिए कांग्रेस में कोई जगह नहीं है, उन्हें कोई नहीं पूछता है, तो दलित्स को मैं वहां पर रिप्रेजेंट कर रहा हूं। तो इस तरीके से जब अलग-अलग क्लास की अलग-अलग रिप्रेजेंटेशन वहां पर गांधी जी ने देखा कि कोई भी ऑल ओवर इंडिया को रिप्रेजेंट करने के लिए तैयार नहीं है और इंडिया में ही अभी वो यूनिटी नहीं है जो होनी चाहिए, तो गांधी जी को इस चीज़ से बहुत ज़्यादा निराशा हुई और वहां से वो जो है वापस लौटकर इंडिया आ गए। इस वजह से जो सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस थी वो भी पूरी तरीके से अनसक्सेसफुल रही। जैसे ही गांधी जी वापस लौट कर आए तो उन्होंने देखा कि ब्रिटिश गवर्नमेंट ने एक नए सिरे से लोगों को टॉर्चर करना स्टार्ट कर दिया है। जवाहरलाल नेहरू, अब्दुल गफ्फार खान अभी भी जेल में ही बंद थे, उन्हें रिहा नहीं किया गया था और लोगों को अलग-अलग तरीके से टॉर्चर किया जा रहा था। गांधी जी ने जब ये सारी चीजें देखी तो उन्होंने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट 1931 में फिर से स्टार्ट कर दिया। लेकिन इस बार कितने लोगों ने और किस तरीके से इस मूवमेंट में पार्टिसिपेट किया और पहले मूवमेंट में लोगों की क्या आशाएं थी और कितना ये मूवमेंट उन आशाओं पर खरा उतरा, इस बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। आप इस तरीके की डिटेल वीडियोस के लिए मुझे अनअकैडमी पर भी फॉलो कर सकते हैं। अनअकैडमी पर मैं क्लास नाइन्थ एंड class टेंथ के स्टूडेंट्स के लिए बिल्कुल फ्री अवेलेबल हूँ। मेरी प्रोफाइल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां जाकर आप मेरी प्रोफाइल को सीधे विजिट कर सकते हैं और मुझे फॉलो कर सकते हैं। आप जैसे ही मुझे फॉलो करेंगे आपको मेरी सारे क्लासेस के नोटिफिकेशंस मिल जाएंगे, तो आप मेरी क्लासेस को इजीली ज्वाइन कर सकते हैं। So class ninth and class tenth students बिल्कुल मत भूलिएगा मुझे अनअकैडमी पर ज्वाइन करना, क्योंकि हम वहां पर लाइव पढ़ते हैं, लाइव डाउट्स को क्लियर करते हैं और हर चैप्टर की डिटेल इंफॉर्मेशंस को हम लोग वहां पर डिस्कस करते हैं। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स आप में मुझसे पूछते हैं कि मैम अनअकैडमी आपको यूज किस तरीके से करना है। चलिए एक छोटी सी पीपीटी के थ्रू मैं आपको बताती हूँ कि आपको अनअकैडमी आपको किस तरीके से यूज करना है। अनअकैडमी आपको यूज करना बहुत ही ईजी है। सबसे पहले आपको गूगल प्ले स्टोर से अनअकैडमी ऐप को इंस्टॉल करना है। आप वहां पर जैसे ही अनअकैडमी सर्च करेंगे तो वहां पर सबसे पहला ऑप्शन आपको अनअकैडमी लर्नर ऐप का दिखाई देगा। आपको अनअकैडमी लर्नर ऐप पर क्लिक कर कर उसे इजीली इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद जैसे ही आप इस ऐप को इंस्टॉल करेंगे उसे ओपन करेंगे तो वहां से वो आपका मोबाइल नंबर वेरिफिकेशन मांगेगा। आप जो भी मोबाइल नंबर उसमें यूज़ करना चाहते हैं वो मोबाइल नंबर आपको सिंपली डालना है एंड आपके उस मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा और आपको उस ओटीपी को डालकर अपने मोबाइल नंबर को वेरीफाई कर लेना है। आफ्टर दैट आपको वहाँ पर बताना है कि आपको कौन सी लैंग्वेज में पढ़ना है, किस लैंग्वेज में आप पढ़ना पसंद करेंगे वो वहाँ पर आपको फिल करना है। आफ्टर दैट आप किस कैटेगरी के लिए तैयारी कर रहे हैं, आप क्लास नाइन्थ, क्लास टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ किसी भी चीज़ के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हैं वो कैटेगरी आपको फिल करनी होगी। एंड आफ्टर दैट आपके नेम एंड कुछ डिटेल्स आपसे मांगी जाएंगी और उसके बाद आपकी प्रोफाइल जो है यहाँ पर क्रिएट हो जाएगी। मैंने आपको बताया कि मैं Unacademy पर आपके लिए फ्री अवेलेबल हूँ, मेरी स्पेशल क्लासेस आपके लिए अवेलेबल हैं। तो उन स्पेशल क्लासेस तक आप पहुँचेंगे कैसे, वो स्पेशल क्लासेस आप कैसे देख पाएंगे? तो वो स्पेशल क्लासेस को अनलॉक करने के लिए आपको एक कोड की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आप एक न्यू लर्नर हैं तो आप वहाँ पर मेरा कोड यूज़ कर सकते हैं और वो कोड सिंपली है मेरा नाम, that is BHARTIG10। Simply my name in capital letter, आप ये कोड को यूज़ कर सकते हैं और अपनी स्पेशल क्लासेस को अनलॉक कर सकते हैं। इसके अलावा Unacademy पर ढेरों फीचर अवेलेबल हैं जो बहुत सारे आपके डाउट्स को ईजिली क्लियर कर सकते हैं, आपकी सेल्फ स्टडी को बहुत ईजी बना सकते हैं। तो इस तरीके के डिटेल लेक्चर्स के लिए आप मुझे भी Unacademy पर फॉलो कर सकते हैं और आप समझ ही गए होंगे कि आपको किस तरीके से Unacademy ऐप को यूज़ करना है। I hope this is clear to you और आपको आज का वीडियो बहुत पसंद आया हो। अगर पसंद आया हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और अमेजिंग फैक्ट्स के साथ और कुछ डिटेल वीडियोस के साथ। Thank you very much, bye bye.